खत्म हुई बीसीसीआई की टेंशन, खुशी से झूम उठे हार्दिक पांड्या। रोहित शर्मा की छुट्टी तय, अब ये खिलाड़ी संभालेंगे टीम इंडिया की कमान। भारत के इन चार नए चेहरों पर होगी बीसीसीआई की नजर, चयनकर्ता करेंगे भरोसा, क्या टीम इंडिया को ये चार खिलाड़ी बना पाएंगे नंबर वन? किसकी होगी छुट्टी, किसको मिलेगा मौका, कौन लगाएगा मैदान पर चौका, किस पर होगा कप्तान हार्दिक पांड्या को सबसे ज्यादा भरोसा? क्रिकेट के सभी फॉर्मेट पर टीम इंडिया ने खुद को साबित करके नंबर वन बना लिया था, लेकिन टीम मैनेजमेंट और कप्तान रोहित शर्मा की छोटी-छोटी गलतियों ने टीम इंडिया को उसी जगह पर पहुंचा दिया जहां पर टीम इंडिया वर्षों से लटकी हुई थी। लेकिन अब टीम इंडिया एक बार फिर से दुनिया में नंबर वन की जगह बनाने में कामयाब होने वाली है, क्योंकि उसके पीछे सबसे बड़ी वजह है भारत के चार नए चेहरे जो टीम इंडिया में शामिल होने जा रहे हैं। इन चार नए चेहरों के शामिल होने पर भारत के चार दिग्गज खिलाड़ियों को टीम से बाहर किया जा सकता है। इस रिपोर्ट में हम आपको जो बताने जा रहे हैं वो जानकर आप चौंक जाएंगे, लेकिन आप सोचिए अगर ये चार खिलाड़ी हार्दिक पांड्या की टीम में शामिल होकर क्रिकेट के मैदान पर तबाही मचाएंगे तो कौन टीम इंडिया को नंबर वन होने पर रोक पाएगा। बता दें, वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल मुकाबले में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ दो सौ नौ रनों से हारने के बाद टीम इंडिया वेस्टइंडीज दौरे पर जाने वाली है। इस टूर पर टीम इंडिया को दो टेस्ट मैच, तीन वनडे मैच और पांच टी ट्वेंटी मैच खेलने हैं। खबर यही है कि टी ट्वेंटी टीम की कप्तानी फिर से हार्दिक पांड्या को मिलेगी और बड़े-बड़े दिग्गज टीम से बाहर रहेंगे। लेकिन हार्दिक के सामने टीम चयन को लेकर कई बड़े सवाल खड़े होने वाले हैं। वेस्टइंडीज दौरे के लिए टीम में चार ओपनर्स को शामिल किया जा सकता है। आईपीएल में शानदार प्रदर्शन करने वाले शुभमन गिल, यशस्वी जायसवाल, ऋतुराज गायकवाड़ और ईशान किशन को इस दौरे पर मौका दिया जा सकता है। लेकिन इन चारों खिलाड़ियों में से हार्दिक के लिए टीम के लिए दो ओपनर चुन पाना काफी मुश्किल रहेगा। आईपीएल 2023 में इन सभी ओपनर्स का प्रदर्शन कमाल का था। शुभमन गिल की बात करें तो उन्होंने आठ सौ नब्बे रन बनाकर ऑरेंज कैप जीती थी। वहीं यशस्वी जायसवाल ने भी छह सौ से ज्यादा रन बनाए थे। ऐसे में इन दोनों को वेस्टइंडीज दौरे से एक नई ओपनिंग जोड़ी के तौर पर चुना जा सकता है। वहीं ईशान किशन और ऋतुराज गायकवाड़ को देखना भी खास रहने वाला है। ईशान किशन लगातार टीम में ओपनर के तौर पर खेलते आ रहे हैं, लेकिन बीते आईपीएल के बाद उनकी जगह को खतरा है। वहीं ऋतुराज गायकवाड़ के लिए टीम की प्लेइंग इलेवन में जगह पाना काफी मुश्किल होने वाला है। कयास लगाए जा रहे हैं कि लगातार खराब प्रदर्शन के बाद कप्तान रोहित शर्मा को टीम इंडिया से हटाकर हार्दिक पांड्या को टीम की कमान संभालने का मौका परमानेंट टी ट्वेंटी में मिल जाएगा। ओपनिंग साझेदारी की बात करें तो रोहित शर्मा के साथ के राहुल नजर आते थे और गिल को भी मौका मिला करता था, लेकिन जब से टीम इंडिया के चार युवा खिलाड़ी टीम इंडिया का दरवाजा खटखटा रहे थे, तब से रोहित शर्मा सहित भारत के कई दिग्गज खिलाड़ियों पर तलवार लटक चुकी है, क्योंकि नए चेहरे दिग्गज खिलाड़ियों से ज्यादा क्रिकेट के मैदान पर रनों की बारिश कर रहे हैं। ऐसे में अगर टीम इंडिया को खिताब अपने नाम करना है तो नए चेहरों को मौका देना ही होगा। लेकिन सवाल यही खड़ा हो रहा है कि हार्दिक पांड्या ओपनिंग साझेदारी की जिम्मेदारी किससे सौंपेंगे, किस खिलाड़ी पर भरोसा करेंगे? हार्दिक पांड्या की जगह अगर आप कप्तान होते तो ओपनिंग साझेदारी की जिम्मेदारी किस खिलाड़ी को देते? हमें कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। संभावित भारतीय टी ट्वेंटी स्क्वाड की बात करें तो शुभमन गिल, यशस्वी जायसवाल, ऋतुराज गायकवाड़, ईशान किशन, सूर्य कुमार यादव, रिंकू सिंह, तिलक वर्मा, हार्दिक पांड्या, अक्षर पटेल, जितेश शर्मा, रवि बिश्नोई, युजवेंद्र चहल, अर्शदीप सिंह, मोहम्मद सिराज और आकाश मधवाल।
ये वो खिलाड़ी हैं जिन्हें टीम इंडिया के स्क्वाड में शामिल किया जा सकता है, जिसमें यशस्वी जायसवाल को मौका दिया जा सकता है, ऋतुराज गायकवाड़ को मौका दिया जा सकता है, रिंकू सिंह के अलावा तिलक वर्मा को भी मौका दिया जा सकता है, वहीं आकाश मधवाल को भी टीम में शामिल किया जा सकता है।